नमस्कारम सद्गुरू, जब हम गुस्सा होते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? और अपने अंदर कहराई में बसे गुस्से को कैसे संभाले? ये इस पर निर्भर करता है कि इसका शिकार कौन है? मान लीजिए कि आप अपनी मा से गुस्सा हैं, तो आप एक तरह से व्यभार करते हैं, अपने दोस्ट से गुस्सा हैं, तो दूसरी तरह से. आप अपने प्रोफेसर से गुस्सा हैं? बिलकुल अलग तरह से. हाया ना? तो अभी आपका शिकार कौन है? आपको उस एसाब से काम करना होगा. पर अभी आप ये सवाल पूछ रही हैं जैसे गुस्सा आपका एक स्वाभाविक हिस्सा हो. क्या आप अभी गुस्सा है? आपका नाम क्या है? रोहिनी. रोहिनी. क्या आप अभी गुस्सा है? नहीं. फिर आप गुस्से के चिंता क्यों कर रही है कभी-कभी आपको गुस्सा आ जाता है हाँ, आप गुस्सा होती है गुस्सा आपके साथ नहीं होता आप खुद गुस्सा होती है आपको ये पसंद है पसंद नहीं है फिर आप ये क्यों करती है देखिए, हमारे आसपास कई लोग कई चीजे करेंगे जो हमें पसंद नहीं है हाई ना, मुंबई में बहुत सी चीजे हो रही है जो चीजे हमें पसंद नहीं, वो रोज हो रही है पर कम से कम आपके अंदर सिर्फ वही होना चाहिए जो आप चाहते हैं इसके अंदर, है ना? मैं ये तए नहीं कर सकता कि जो मैं चाहूं सिर्फ वो आपके साथ हो पर मैं ये जरूर तए कर सकता हूं कि जो मैं चाहूं सिर्फ वही मेरे भीतर हो, है ना? अगर आप ये तए कर पाते कि आप जो चाहते हैं सिर्फ वही आपके भीतर हो तो आप गुस्सा चुनेंगे या खुशी आपका चुनाब क्या है? कृप्या चुन लीजे, मैं आशिरवात देने वाला हूँ देखे, आप अपने लिए सबसे उचे स्थर का सुख चाहते हैं, है ना? फिर ऐसा हो क्यों नहीं रहा? जैसा कि मैंने पहले कहा, आप में यूजर्स मैन्यूल कभी नहीं पढ़ा ये कैसे काम करता है? इसे नहीं देखा गया है उन लोगों के उदाहरण मत लीजिए जो आपसे कुछ साल पहले यहां आए थे कि नई नई, मेरी मा भी ऐसी थी, मेरी दाधी भी गुस्सा होती थी, इसलिए मैं भी गुस्सा होती हूँ उनहें आपके जीवन का प्रेढنا स्तुरोत नहीं होना चाहिए मैं चाहता हूँ कि आप इसे देखें, आपका विचार, आपकी भावना, आपका शरीर, ये आपके हिसाब से होना चाहिए, है ना? अगर कोई व्यक्ति ये तै कर सकता है कि आपके भीतर क्या होना चाहिए, तो ये सबसे बड़ी गुलामी है, है कि नहीं? आपके आसपास क्या होता है, शायद ये हम तै कर सकें, पर आपके अलावा किसी को भी ये तै नहीं करना चाहिए कि आपके भीतर क्या होता है, अगर आप तै करते हैं, तो निश्चित रूप से आप इसे सबसे उंचे स्तर के सुख में रखेंगे, आप गुस्से के साथ संघर नहीं करेंगे, बात सिर्फ गुस्से, डर, तनाव या चिंता की नहीं है, उन्हें अलग-अलग ना देखें, मूल रूप से आपका मन आपसे निर्देश नहीं ले रहा है, क्यों, क्योंकि आपको पता नहीं कि ये कमबक्त कीबोड है कहां, अभी तक, हमने आपको एक सूपर कम्प्यूटर दिया है, आप नहीं जानते की कीबोड कहां है, तो एक दिन आपने ये किया, कुछ काम बना, दूसरे दिन आपने ये किया, कुछ काम बना, क्या आपने लोगों को देखा है, रेडियो काम नहीं कर रहा है, बूम, और वो कभी-कभी काम करता है, ये कोई टेक और ये काम करने लगता है तमिल नाडू में एक कहावत है यानि अगर आप चार थपड मारेंगे तो सब ठीक हो जाएगा ये ऐसे ठीक नहीं होता झाल झाल